किहिंद्र सरकार के सुक्ष्म लगू और मध्यम उद्यम मंत्राला के तहत खादी और ग्रामो द्योग आयोग ने चालो वित्वर्ष में उत्पादन, विक्री और नए रोजगार स्रिजन में नया किर्तिमान इस्थापित किया है के वी आईसी के अध्यक्ष मनोच कुमार ने बताया कि के वी आईसी के इस उलेखनी प्रदर्शन ने 2047 तक विकसित भारत की कलपना को साकार करने और भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बनाने की दिशा में महत्वपूर्ण योगदान दिया है पीश एक रिपोर्ट 25,000 करोड रुपए को पार कर गी वित्वष 2022 में विक्री का आंकड़ा एक लाख 34,000 करोड रुपए था बीते दस सालों में ग्रामी क्षेत्रों में कारीगरों दोरा बनाएगे स्वदेशी, खादी और ग्रामोदेक उत्पादों की विक्री 2013-14 में 31,154 करोड रुपए के मुकाबले अब 2023-24 में 1,55,673 करोड रुपए के उच्चत्म स्तर पर पहुँच गया है जो अब तक की सबसे बड़ी उबलब्दी है आकड़े जारी करते हुए सूक्षम लगो और मध्यम उद्यम अंत्राले ने बताया कि पिछले सभी आकड़ों को पार करते हुए 2013-14 की तुलना में बिक्री में 400 फीस दी उत्पादन में 315 फीस दी और नए रोजगार स्रिजन में 81 प्रतिशत की बढ़ोत्री हुई है डिमांड बनने के साथ ही खादी का प्रोडक्शन भी बढ़ा खादी उत्पादन की बात करें तो वित्वर्ष 2013-14 में खादी वस्त्रों का उत्पादन महज 811 करोड रूपे पर था तो वित्वर्ष 2013-23 में ये आकड़ा 3206 करोड रूपे पर पहुँच गया जो अब तका सबसे बहतरी इंप्रदर्शन है रोजगार की बात करें तो रोजगार पैदा करने में भी खादी का महत्पूर योगदान है वित्वर्ष 2013-24 में जहां करीब 6 लाग नए रोजगार का स्रिजन हुआ था 23-24 की बात करें तो 81-फीस्ति के रुद्धी के साथ अब ये 10 लाग के पार पहुँच गया है खादी वस्त्रों के निर्माड में करीब 5 लाग गाओं के खादी कारीगर में शामिल है मानिये परधान मंत्री जी के नितिर्तों में खादी ग्रामोद्योग आयोग ने 2023-20 में बिक्री का अखड़ा पहली बार डेड़ लाग करोड को पार किया है एक लाग पस्पन अजार करोड रुपे की बिक्री का अखड़ा और दस लाख लोगों से ज्यादा रोजगार ये पहली बार हुआ है और ये एतिहासिक है ये मानिये परधान मंत्री जी के दस सालों के अथक परियासों का ये नतीज़ा है कि पुझे बापू की विरासत आज नित नई उचाईयों को चूरी है आने वाले साल में भी हम लोग इसी लगन और प्रिश्रम से देश के लिए काम करने का परियास जारी रखेंगे